हाँ जी बताना जरा आवाज वगैरह क्लियर आ रही है कि नहीं। तो एक बार जरा जल्दी बताना आवाज क्लियर आ रही है। सीडीपी की क्लास नहीं हुई आज बेटा, सीडीपी वाली मैम सैटरडे को रेस्ट लेती है ना, संडे को मैराथन लेती है, इसलिए। सर कहाँ हो? यहीं है, यहीं यहीं। ठीक है, तो एक बार सारे लोग जल्दी से क्लास को शेयर कर दीजिए ताकि आज के सेशन को स्टार्ट किया जाए। इतनी लेट, अबे अबे दो मिनट ही तो लेट हुआ, कुछ बातें कर रहे थे, ठीक है, सनी सर से कुछ प्लानिंग कर रहे थे, तुम लोगों के लिए बहुत बढ़िया चीज लाने वाले हैं एक तारीख को, है ना। ठीक है, तो एक बार आपको एक तारीख का सरप्राइज थोड़ा सा बता दिया जाए, ठीक है। तो आप सभी के लिए, ठीक है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज आ रही है सभी के लिए जो भी CTET की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, वो है आपकी, दिखा देता हूं, जाके यूट्यूब पे पहले Exampur Teaching School सर्च करें, ठीक है, और कहाँ गई, कहाँ गई, ओ my dogs गायब हो गई, ऐसे कैसे हो सकता है, ठीक है, इस पर क्लिक करें, हाँ ये रही, तो आ रही है आपकी फिर से वापस से क्या, संजीवनी, संजीवनी 2.0, ठीक है। तो जो लोग नहीं जानते अबाउट the संजीवनी क्या है संजीवनी, बेसिकली जो CTET की तैयारी कर रहे हैं उन स्टूडेंट के लिए सबसे प्यारी चीज रहती है ये क्लास, ठीक है। और इसी में से आपके ये समझ लीजिए 90% क्वेश्चन आपके इसी क्लासों में से फंस जाते हैं। तो अभी से जाके इस इवेंट को लाइक कर दीजिए, ठीक है। सर आज आंचल मैम की क्लास नहीं हुई, अरे आंचल मैम आज बेटा गई हुई है ना, मतलब सैटरडे को रेस्ट लेती है ना वो, तो संडे को क्लास लेती है, मैराथन लेती है, तो कल होगी उनकी क्लास। और कल मेरी भी क्लास है रात में 8 से 10:30 तक चलेगी। और बेसिकली वो क्लास है आपकी जितने भी आपके पीवाईक्यू में क्वेश्चन आए EVS के, जो बहुत दिनों से चल रहे थे सर EVS के वापस से पीवाईक्यू करा दो, पीवाईक्यू कराए, पीवाईक्यू पीवाईक्यू पीवाईक्यू, तो एक बार तो करा चुका हूँ पीवाईक्यू, फिर से एक और बार कल से अपन करेंगे EV, EVS की पीवाईक्यू। तो जो भी लोग हैं जो भी CTET में अच्छा स्कोर करना चाहते हैं, ठीक है, 120 प्लस 130 प्लस, जाके अभी इस इवेंट को लाइक कर लो, ठीक है। दुष्टो लाइक करो, 53 लाइक है, मेरे जाते जाते इस पे 100-150 लाइक होने चाहिए, वरना कत्ल कर दूंगा एक हाथ का आज, ठीक है। चलो तो शाल we start, start करें? हैं? हैं? नहीं, ये कैसे हो गया?
Shall we start? Start करें सर? 28 से एग्जाम स्टार्ट है, अभी कोई डिसाइड नहीं है, हो सकता है 20 से हो जाए, हो सकता है 16 से हो जाए, जो भी होगा 15 के बाद ही होगा। CTET में पीवाईक्यू इंपॉर्टेंट होता है क्या ज्यादा? देखो अब पहले तो हुआ करता था, पहले पीवाईक्यू इंपॉर्टेंट रहते थे, बट बेसिकली, अ, इस बार देखा गया कुछ नए तर्ज पे भी क्वेश्चन बनाए गए, तो इसलिए मैंने बोला था कि एक तारीख से मैं आप लोगों के लिए जो क्लास लाऊँगा थ्योरी प्लस आपका किस तरह से नए टाइप के क्वेश्चन बन सकते हैं, क्या नई चीजें पूछी जा सकती है, वो सारी अपन डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो क्लास स्टार्ट करने से पहले एक बार सभी लोग मिलके बोल दे जय हिंद जय भारत। ठीक है, तो सभी लोग मिलके बोल दे एक बार जय हिंद जय भारत। संजीवनी 2.0 कहाँ मिलेगा आपको? पूरा यूट्यूब पे मिलेगा, कहीं नहीं जाना आपको। ठीक है, जाओ सर्च करो Exampur Teaching School पे, Exampur Teaching School जैसे ही आ जाएगा, ये आ जाएगा। ठीक है, ये ठीक है, ये आएगा शुरुआत में, इस पे क्लिक करना। ठीक है, यहाँ नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल करना, यहाँ आ रहा संजीवनी और ये आ रहा है आपका 4 दिन बाद 1 दिसंबर को शाम 7 बजे। नोटिफाई मी पे क्लिक कर लेना। तो नोटिफाई मी पे जैसे ही क्लिक करोगे वैसे ही आपको एक क्लास का स्टार्ट होते ही नोटिफिकेशन आ जाएगा, जाके जुड़ जाना उससे, तो आपको सारी इंफॉर्मेशन सनी सर दे देंगे। ठीक है, तो जो भी आपकी तैयारी कर रहा है CTET की, उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है। 130 प्लस आपके इस क्लास में से ही बन जाएँगे। चलिए, तो आज की क्लास का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट जो है वो ये बोल रहा है, गगनचुंबी इमारतों का नगर कहलाता है, रोम, लंदन, न्यूयॉर्क या वेनिस। ठीक है, तो कौन सा आपका गगनचुंबी इमारतों का कहलाता है क्या नगर? हाँ अनम खान बोलो। सर अपने तो 145 आ जा, बहुत है, इससे काम चलेगा। बेटा जुबीन आ गए ना, तेरे को यहाँ खड़ा कर लूँगा मैं, यहाँ खड़ा कर लूँगा, कहूँगा ये है जुबीन, हमारे छात्र है, ये छात्र को हम सबने मिलकर पढ़ाया है। चलिए, तो बेसिकली गगनचुंबी इमारतों का बेसिकली जो आपका शहर बोला जाता है वो आपका बोला जाता है किसे? न्यूयॉर्क को। ठीक है, तो New York is said to be as the गगनचुंबी इमारतों का देश। यहाँ जो आपकी फेमस फेमस बिल्डिंग बिल्डिंग्स है, ठीक है, बिल्डिंग्स बोल रहा हूँ, ठीक है, वो है आपकी एम्पायर स्टेट, पार्क एवेन्यू, जहाँ पे कई सारे स्टेज शोज होते हैं, ठीक है, बड़े बड़े सेलिब्रिटीज के, ठीक है, तो एम्पायर स्टेट, पार्क एवेन्यू और वन ट्रेड सेंटर।
वन ट्रेड सेंटर, ये आपकी फेमस बिल्डिंग है, ठीक है। बट अगर let us suppose, suppose करो ये क्वेश्चन आया और आपका इनमें से ये न्यूयॉर्क ऑप्शन नहीं होगा तो आप क्या आंसर लगाओगे? अगर सपोज करो ये क्वेश्चन आया CTET में और आपका ऑप्शन में न्यूयॉर्क नहीं दिया हो तो आप क्या आंसर लगाओगे एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग? टंग स्लिप क्यों करती है आज तक नहीं पता, हमारी तो फिसलती रहती है, लिबलिबारी है हमारी जीभ। चाइना ठीक है, अगर आपका CTET में ये क्वेश्चन आया और अगर आपका ऑप्शन में ये नहीं हो, ठीक है, न्यूयॉर्क नहीं हो, तो एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग क्या कुछ आंसर लगाओगे? एफिल टावर कहाँ है? पेरिस, लंदन। बेटा एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग बोल रहा हूं, एनसीईआरटी में कोई लंदन की कहानी नहीं है। तो एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग आप लगाओगे किसे? ठीक है, क्योंकि एनसीईआरटी में भी बताया गया है यहां गगनचुंबी इमारतें हैं, ठीक है, और ये जगह है कौन सी? आबू धाबी, ठीक है, जो कि राजधानी है किसकी? जो कि किसकी राजधानी है? ठीक है, किसकी राजधानी है? यूएई की, यूनाइटेड अरब अमीरात की। और यूनाइटेड अरब अमीरात आपका सात अलग अलग अमीरात, अमीरात मतलब वो लैंड जो कि आपका अमीर लोगों को दी जाती थी, ठीक है, रख रखाव करने के लिए, ठीक है, सात अलग अलग अमीरात से मिलके बना है, जिसमें आपका सबसे रिचेस्ट और सबसे बड़ी लैंड जो है वो है अबू धाबी। इसमें एक और पार्ट है, ठीक है, आपका दुबई, जहां पे आप बहुत सारे लोग जाना चाहते हैं, ठीक है, और यही दुबई में आपका एक टावर है जिसको आप बोलते पहना दूं मैं तुझको बुर्ज खलीफा। पहना दूं था कि दिला दूं था? हैं? क्यों भाई? अच्छा ये तो अपने में बिजी है, ठीक है, पहना दूं था, दिला दूं था, जो भी था, मटका दूं होगा, ठीक है। तो बुर्ज खलीफा आपका कहां पे है? That is Dubai. Clear है? तो एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग अगर आपसे पूछा जाए कि कौन सा है, ठीक है, कौन सा है आपका गगनचुंबी इमारतों का नगर, तो एनसीईआरटी अकॉर्डिंग अबू धाबी है। रियलिटी में आपकी गगनचुंबी थी इमारतों का जो नगर है वो है आपका बेसिकली that is कौन सा? न्यूयॉर्क, ठीक है। एम्पायर स्टेट याद कर लेना, बहुत फेमस बिल्डिंग है। पार्क एवेन्यू परफ्यूम भी न्यूयॉर्क का है, हाँ जी सर। न्यूयॉर्क और अबू धाबी हुआ तो क्या लगाएंगे? तो बेटा जो है सो लगाएंगे। न्यूयॉर्क से ज्यादा इमारतें गगनचुंबी अबू धाबी में नहीं है।
ठीक है बेटा, ठीक है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपसे बोल रहा है किस ग्रह को शाम का तारा कहा गया? मंगल, बुध, धरती या फिर कोई नहीं। तो बताइए किस ग्रह, ग्रह को शाम का तारा कहा गया? दोनों हो तो न्यूयॉर्क लगेगा, क्योंकि हर स्टैटिक जीके की किताब में New York is the right answer. NCERT ने तो केवल ये लिखा है ना, यहाँ पे भी गगनचुंबी इमारतें मिलती है, बट शहर तो गगनचुंबी इमारतों का कौन सा है? न्यूयॉर्क। I've got a hundred gun, a hundred clips, nigga. I'm from New York, New York. I've got a semi-automatic that spits next time if you talk, if you talk. समझ में आया क्या बोले अब? तो very good, answer to this question will be, इस प्रश्न का उत्तर है बी। बी। अरे वेड क्या है बे? वेड नहीं है ये, ठीक है, ये क्या है? मर्क्यूरी, ठीक है। कि आपका बेसिकली दो तारे हैं, ठीक है, तारे नहीं है, दो ग्रह हैं। एक ग्रह है आपका बुध और एक है आपका शुक्र, ठीक है। बुध की इंग्लिश होती है मर्क्यूरी, ठीक है, और शुक्र की इंग्लिश होती है वीनस, ठीक है। इन दोनों ही आपके ग्रह को हम, ठीक है, मॉर्निंग एंड इवनिंग स्टार बोलते हैं, ठीक है। इन दोनों ही ग्रह को हम मॉर्निंग एंड इवनिंग स्टार बोलते हैं। तो शुक्र और आपका बुध दोनों ही आपके कहलाए जाते हैं क्या? सुबह एवं शाम के तारे, ठीक है। शुक्र को बोलते हैं, दोनों को बोलते हैं, नालायक, ढंग से किताबें पढ़ा करो, ठीक है। शुक्र and Budh both are known as सुबह एवं शाम के तारे। बट आप शुक्र को इसलिए चूज करते हो, रीजन फॉर चूजिंग द शुक्र इज, ठीक है, पहली चीज ये सबसे ब्राइटेस्ट है, सबसे ज्यादा चमकीला है, दोनों में चमक है बट ये ज्यादा चमकीला है, और दूसरा ये सबसे गर्म है। आई एम हॉट बेबी, ठीक है, do you want to feel the hotness, I am hot, ठीक है। तो ये सबसे गर्म है, ठीक है। दोनों होगा तो, दोनों होगा तो आप शुक्र को चूज करोगे। बट अगर ऑप्शन ऐसे करके आए कि मर्क्यूरी, ए, कहां गया, हाँ, ऑप्शन अगर ऐसे करके आए मर्क्यूरी अर्थ होगा, अर्थ वीनस होगा, मर्क्यूरी वीनस होगा, या प्लूटो और यूरेनस होगा।
ठीक है, तो अगर ऐसे करके ऑप्शन आए तब आप चूज करोगे मर्क्यूरी और वीनस को आपका कहा जाता है शुक्र एवं शाम के तारे। बट अगर ऑप्शन ऐसे आए ए बी सी डी, ठीक है, एक अर्थ दिया हो, एक वीनस दिया हो, एक मर्क्यूरी दिया हो और एक आपका दिया हो क्या, मार्स, ठीक है, तब आप चूज करोगे क्या, वीनस। तब आप मर्क्यूरी नहीं लगा सकते। क्यों? क्योंकि शुक्र सबसे ज्यादा चमकीला भी है और शुक्र सबसे ज्यादा गर्म भी है। The hottest as well as the brightest planet. आ जाएगा बेटा अंजलि शर्मा, ठीक है, बट तुम्हें बेसिकली हिंदी में लिखे ए, ए, हिंदी में पृथ्वी, वसुंधरा भी बोला जाता है, धरा भी बोला जाता है, भूतल भी बोला जाता है, ठीक है। शुक्र, बुध, मंगल, बुध एवं पृथ्वी, पृथ्वी एवं शुक्र, शुक्र एवं बुध, ठीक है, और प्लूटो एवं अरुण। क्लियर है सर? आप कलरफुल टी शर्ट पहना करो, क्यों भैया क्या दिक्कत है? ठीक है, तो सबसे ज्यादा गर्म प्लेनेट कौन सा है? शुक्र। और सबसे ज्यादा चमकीला प्लेनेट भी कौन सा है? शुक्र। अगर आपको क्वेश्चन ये आ जाए, लेट अस सपोज, ठीक है, ये क्वेश्चन कर दे इस बार, क्वेश्चन क्या कर दे वो आपसे कि बताएँ, ए कहां है, बताएँ, ए दुष्ट, बताएँ सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा चमकीला तारा कौन सा है? चमकीला तारा कौन सा है? ठीक है, सबसे ज्यादा चमकीला तारा कौन सा है, तब क्या लगाओगे? सर यहां सेटिंग हो रही है, अरे करने दो, सेटिंग तो वहां याद आएगी एग्जाम में जब कुछ समझ में नहीं आया। गुरुजी का लिखे हो, हिंदी लिखे हैं। शाम और भोर का तारा शुक्र को कहते हैं, शुक्र के साथ बुध को भी कहते हैं, ठीक है। अगली बार, ठीक है, शाम और सुबह के टाइम पे भोर भये पनघट पे मोहे नटखट राम सताए, राम सताए, शाम सताए, जो भी सताए, ठीक है, सताना नहीं चाहिए। ऊपर देखना आसमान में, एक तुमको सबसे ज्यादा चमकीला दिख रहा होगा, तुम कहोगे ये शुक्र है, अच्छा हुआ मेरा शुक्र है, ठीक है। उसके बगल से थोड़ा सा टेढ़ा करके गर्दन देखना, ओ एक और चमक रहा है, ये बुध है, ठीक है।
ठीक है, तो वेरी गुड। सबसे ज्यादा चमकीला तारा जो है आपके सौर मंडल का, इसको हम बोलते हैं क्या? सीरियस, सीरियस, ठीक है। और इसी को हम डॉग स्टार भी बोलते हैं, कुत्ता तारा मत लिख लेना, डॉग स्टार बोलते हैं, ठीक है। क्लियर है? सन सबसे ज्यादा चमकीला होता है, कूट देंगे तुमको यहीं पकड़ के। सर मेरी सेटिंग कब होगी? जब तुम्हारी नौकरी लग जाएगी, ठीक है। तो बेसिकली सबसे ज्यादा चमकीला जो तारा है हमारे सौरमंडल का वो है सीरियस, और इसी को हम डॉग स्टार भी बोलते हैं। कुत्ता तारा मत बुलाना, डॉग स्टार ही बुलाना, ठीक है। चलो नेक्स्ट थिंग इज, निम्नलिखित में से किस महाद्वीप को अंध महाद्वीप के उपनाम से जाना जाता है? एशिया, यूरोप, अफ्रीका या ऑस्ट्रेलिया? एनवीएस के एडमिट कार्ड शो नहीं हो रहे, क्या करें? 28 नवंबर और एनवीएस एडमिट कार्ड बेटा वहां पे प्रॉक्सिमा सेंचुरी क्या है अभी बता रहा हूं बेटा, वहां पे मेल करो, जो एनवीएस की साइट है ना वहां मेल करो बाकायदा लिख के। प्रॉक्सिमा सेंचुरी क्या है? हमारे सूरज के, हमारे जो सौर मंडल का तारा है सूरज, उसका सबसे निकटतम तारा जो पड़ोसी है, जो कि 4.3 प्रकाश वर्ष दूर है, वो है प्रॉक्सिमा, अल्फा प्रॉक्सिमा सेंचुरी। यो फाइनली, ठीक है। तो किस महाद्वीप को हम बोलते हैं बेसिकली? <laughs> पहचान गए, पहचान गए तुम लोग, very good very good. So brother and sister, do you know that our continent, which is the second largest continent, is also said to be as the dark continent? There are two reasons to said to be as the dark continent. हम लोगों को अंध महाद्वीप बोला जाता है। एक तो हम सारे के सारे अंधे नहीं हैं, हम काले हैं तो क्या हुआ, दिल वाले हैं। स्लेवरी सिस्टम चलता था यहाँ पे, लियो यहाँ से सबसे स्लेव आते थे। दूसरी चीज, घने जंगल होने की वजह से लाइट प्रॉपर एंट्री नहीं मारती है, ठीक है। कॉन्गो, ब्राजील बेसिन रीजन में लाइट प्रॉपर एंट्री नहीं मारती है। That's why our continent is said to be as the dark continent, ठीक है। और सबसे ज्यादा देश, सबसे ज्यादा देश किस कॉन्टिनेंट में, सबसे ज्यादा देश किस कॉन्टिनेंट में? आंसर लगा देना, ये भी किसमें है, कहां गया, अफ्रीका में, ठीक है। तो सबसे ज्यादा देश आपके किस कॉन्टिनेंट में? अफ्रीका में। तो Africa is the right answer, clear है, ठीक है। भले ही आपका एशिया सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट हो, बस इसमें 48 देश होते, बट क्या क्षेत्रफल में बड़ा है, ठीक है। बट अफ्रीका के अंदर टोटल 56 देश आते हैं, 56 कंट्रीज आती है। तो Africa is said to be as the, the continent with 54 नहीं, हाँ सॉरी 54, चौवन, 56 नहीं 54, हाँ 6 का डिफरेंस रह गया।
ठीक है, 54। तो स-, Africa is said to be as the continent with largest countries, largest number of countries. Next thing is, विश्व की सर्वाधिक विश्वघात, विश्वासघाती नदी किसे को, को कहा जाता है? ठीक है, which is called the world's most treacherous river? नील नदी, अमेजन नदी, मिसिसिपी नदी, ह्वांगहो नदी। 54, 54, 54। तो very good, very good. Answer to this question भी है, ठीक है, ह्वांगहो नदी। ठीक है, ह्वांगहो नदी आपकी, ठीक है, बेसिकली चाइना की नदी है और ये चाइना की सेकेंड लार्जेस्ट नदी है। ठीक है, दूसरी सबसे बड़ी नदी है। इसमें बाढ़ बहुत आती है हर साल, इसलिए इसको हम चाइना का शोक भी बोलते, चीन का शोक भी बोलते। चीन की सबसे बड़ी नदी का नाम क्या है? चीन की सबसे बड़ी नदी का नाम क्या है? चीन की सबसे बड़ी नदी, चीन की सबसे बड़ी नदी का नाम क्या है? What is the name of the, ठीक है, लार्जेस्ट। आपके बाल बहुत बढ़िया, धन्यवाद। ठीक है, वेरी गुड। चीन की सबसे बड़ी नदी का जो नाम है वो है यांगजी। ठीक है, तो चीन की सबसे बड़ी नदी का जो नाम है वो है Yangtze. Very good, very good, very good, very good, बहुत बढ़िया, तुम लोग तो इंटेलिजेंट हो, क्या बात। चलिए नेक्स्ट थिंग इज, अगला क्वेश्चन। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन विश्व की सबसे बड़ी झील है? गलत मत करना, केवल पूछा गया विश्व की सबसे बड़ी झील कौन सी है। ठीक है, ताजे पानी की, खाजे, खेजड़ी और ओक में पत्ती घनी बता दीजिए। बेटा खेजड़ी में पत्ती घनी होती है, ठीक है, इस पत्ती घनी होने की वजह से जो बच्चे होते हैं वहां पे वो उस पेड़ के नीचे खेल रहे होते हैं, आंटी ले आंटी मार दी, ठीक है, और पीछे से पापा ले आते हैं संटी, ठीक है, और बजा देते हैं सबकी घंटी, ठीक है। तो that is पेड़ घन, पेड़ पे जो पत्तियां होती है वो घनी होती है खेजड़ी में, जबकि डेजर्ट ओक में पत्तियां घनी नहीं होती। चलिए, तो answer to this question will be very good. ठीक है, कैस्पियन सागर, ठीक है, कैस्पियन सागर को हम बोलते हैं क्या? The largest lake in the world. ठीक है, अगर आपसे पूछा जाए मीठे पानी की सबसे बड़ी कौन सी है तो आप बताओगे क्या? सुपीरियर। ठीक है, और खारे पानी की सबसे बड़ी कौन सी है तो आप बताओगे क्या? वॉन लेक। ठीक है, अच्छा ये बताओ किस झील में, किस झील में सबसे ज्यादा पानी है?
किस झील में सबसे ज्यादा पानी है? विच लेक कंटेन वाटर, ठीक है, लार्जेस्ट टू इट्स वॉल्यूम। किस झील में सबसे ज्यादा पानी है? गुरुजी मेरी कमेंट देख लिए ना, बताओ। मीठी, हाँ मीठे पानी की सुपीरियर हो जाएगी, खारे पानी की, ठीक है, आपकी हो जाएगी कौन सी, that is क्या नाम है उसका, वॉन लेक। वेरी गुड। तो किस झील में सबसे ज्यादा पानी है? वो है आपका बैकाल। इसलिए बैकाल हमारी सबसे गहरी झील भी है जो कि रशिया में पड़ती है। चलिए नेक्स्ट थिंग इज, शरीर में संतुलन द्वारा नियंत्रित किया जाता है। देखो संतुलन बेसिकली बात कर रहे हैं बैलेंस। जब आप चल रहे होते हो, ठीक है, तो चलते टाइम भी आपकी बॉडी अगेंस्ट द ग्रेविटी आपको क्या करती है, बैलेंस करती है। जब तुम नच रहे होते तो तुमने ये जो मूव लिया ना, अब अगर बैलेंस नहीं होता तो तुम धड़ाम गिर पड़ते, बट आपकी बॉडी एक पोस्चर बना के बैलेंस पे खड़ी हुई, उई माँ, ठीक है, ये तुम वापस खड़े हो गए। तो इस बैलेंस को बनाने के लिए कौन सा बेसिकली अंग काम करता है? सर का बलम, सर का भरम, पोन्स या मेरा दूल्हा, मैं दूल्हा। फोरहेड नहीं, ठीक है, तो वेरी गुड। तो जब आप बेसिकली चल रहे होते हो या फिर नच रहे होते हो या कोई स्पोर्ट खेल रहे होते हो, तो उस टाइम पूरा आपका बॉडी का बैलेंस बनाता है कौन? बलम। इवन आपके कौन से पोस्चर में खड़े हो, आप ऐसे खड़े हो, आप तपस्या कर रहे हो, ठीक है, आप ऐसे ऐसे कर रहे हो, ठीक है, ठीक है, जो भी नाच कर रहे हो, उस टाइम पे आपकी बॉडी का पोस्चर और आपकी बॉडी का बैलेंस को कंट्रोल कर रहा है कौन? सेरेबेलम। जब हम ले लेते हैं कुछ चीज, ठीक है, जब हम कुछ चीज ले लेते हैं, ठीक है, वो कुछ चीज क्या होती है, जैसे आज शनिवार रात ही मुझे नींद नहीं आती है ना, तो आज बहुत सारे चार दोस्त मिलेंगे, चार यार मिलेंगे, चार जगह पे मिलेंगे, चार गिलास छनकेंगे, चार बार ऐसे। तो ये जो चीज आपने कंज्यूम करी है वो आपका एक तो इस वाले पार्ट को इफेक्ट करती है, दूसरा वो आपके इस वाले पार्ट को इफेक्ट करती है। इसलिए जिनको ज्यादा हो जाती है उनके पैर, जिंदगी ख्वाब है, ख्वाब में सच है क्या और भला झूठ क्या, ठीक है, तो दैट इज व्हाट सेरिबलम, ठीक है, क्लियर है, ठीक है। तो answer to this question will be, इस प्रश्न का उत्तर है A, A will be the right answer. Next thing is, Australia के मूल निवासियों को किस नाम से जाना जाता है? एनु, मसाई, आर्बोरिजिनल्स, ठीक है, आर्बोरिजिनल्स, और Maori. Good evening sir, good evening sir जी। मेरा क्वेश्चन नहीं बताया आपने, क्या था क्वेश्चन तुम्हारा, क्वेश्चन बताओ। तो ऑस्ट्रेलिया के मूल निवासी, मैं पंजाब से हूं, वेलकम वड़कम गुरुजी। आप लगते हैं दूसरे, एक में क्या क्या था इसका, आप लगते हैं दूसरे क्या? मैंने कितनी बार पूछा कि मॉर्निंग की तरह है कि नहीं, सुनते ही नहीं है, नेपाल में गिर गए कौन आप? दुनिया में कितने सेरिबलम क्या है? हमारे मस्तिष्क का भाग है बेटा, सर का बलम, ठीक है। चलिए तो देखिए आपकी आजकल, ठीक है, CTET में एक तो हमारे यहाँ की प्रजाति पूछ लेते, एक ऑस्ट्रेलिया की कहानी आई है तो ऑस्ट्रेलिया की प्रजातियां पूछ लेते। तो आपको कुछ फेमस फेमस प्रजाति बता दे रहा हूं, ठीक है। अगर आपसे कोई पूछे एनू कहाँ की प्रजाति है, एनू, ठीक है, तो इन्हीं एनू को होरो होरो भी बोलते हैं, होरो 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 होरो, ठीक है। और ये है आपकी जापान की प्रजाति, औसा हाँ ठीक है। एक ये है एनू, ठीक है, एनू, ये एनू आपकी बेसिकली अमेरिका की प्रजाति है, ठीक है। मसाई, मसाई आपकी देखने को मिलती है कहां पे? कीनिया में। मसाई नेशनल पार्क बहुत फेमस है कीनिया में और तंजानिया में, ठीक है। माओरी, ठीक है, माओरी आप ही हंस दी, ये है न्यूजीलैंड की, ठीक है। और ऑस्ट्रेलिया की जो बेसिकली मूल निवासी प्रजाति है, जो वहां की फाउंडिंग स्पीशीज है, जहां से ऑस्ट्रेलियन निकले, ठीक है, उस प्रजाति को अपन बोलते हैं आर्बोरिजिनल्स, ठीक है। एनो आपके रेड इंडियन बोले जाते हैं। तो answer to this question will be C. साथ ही साथ आपकी एनसीईआरटी में एक चीज बताई गई है कि आपका एक पेड़ है डेजर्ट ओक, डेजर्ट ओक, ठीक है। एक प्रजाति और मिलती है यहां पे ऑस्ट्रेलिया में, इनको हम बोलते हैं अनागु, अनागु, ठीक है। अनागु प्रजाति के लोग इस डेजर्ट ओक को कुरकुरा के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो किस नाम से जानते हैं? दस रुपए का तुरतुरा, ठीक है। तो जैसे दस रुपए के तुरतुरे थे, वैसे ये तुरतुरा है, ठीक है। तो answer to this question will be C, C will be the right answer, ठीक है। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, स्क्रीनशॉट ले लेना जल्दी से।
केरल में कहां से मिल जाएगा बस ओक तुम्हें, केरल में नहीं मिलेगा। चलो नेक्स्ट थिंग इज, व्यापारिक स्तर पर की जाने वाली फूलों की कृषि को क्या बोला जाता है? फ्लोरिकल्चर, हॉर्टिकल्चर, एपीकल्चर या वेजिकल्चर? तो अगर आपको फूल उगा रहे हो, ठीक है, अगर आपको फूल उगा रहे हो, ठीक है, कमर्शियल स्केल पे बेचने के लिए, तो इसके पालन को क्या कहा जाएगा? सर थोड़ा स्पीड से, मैंने स्पीड बढ़ाई तो भाई भाग जाओगे ना, दिक्कत तो यही हो जाएगी। चलो, तो answer to this question will be, इस प्रश्न का जो उत्तर है कि व्यापारिक स्तर पर की जाने वाली जो फूलों की कृषि है उसे हम बोलते हैं क्या? फ्लोरिकल्चर, ठीक है। वेजिकल्चर आपकी वेजिटेबल्स की कल्टीवेशन को बोला जाता है, ठीक है, हालांकि वेजिटेबल नाम की कोई चीज नहीं होती, वो जस्ट एक टर्म है हम यूज करते हैं। एपीकल्चर आपकी हनी के प्रोडक्शन को बोला जाता है, ठीक है, शहद के उत्पादन को बोला जाता है, मधुमक्खी पालन को बोला जाता है। हॉर्टिकल्चर किसे बोला जाता है? हॉर्टिकल्चर किसे बोला जाता है? हॉर्टिकल्चर किसे बोला जाता है? हाँ, क्वेश्चन में आंसर छुपा है, ऐसे रहते हैं ना बहुत सारे क्वेश्चन। तो हॉर्टिकल्चर किसे बोला जाता है? हॉर्टिकल्चर जल्दी बताओ। डी क्या होता है सर? वेजिटेबल्स, जो केवल केवल वेजिटेबल्स उगाए, ठीक है, उसको हम वेजिकल्चर बोलते हैं। हॉर्टिकल्चर किसे बोला जाता है? जल्दी बताओ। हॉर्टिकल्चर खेती। सर मेरा कमेंट देख ले रखे, प्लीज बताइए साइंस की क्लास कब होती है? अंजलि शर्मा, साइंस की क्लास होती है चार बजे, ठीक है, रोज दोपहर को, ठीक है, कल नहीं होगी, मंडे से लेके सैटरडे तक होगी। कल मैराथन का दिन रहता है, तो कल अलग अलग सब्जेक्ट्स की मैराथन लगती है। सर पीडीएफ कहाँ मिलेगा अभी बता देंगे, ठीक है। तो बेसिकली बागान, जो आप बागान लगाते हो, बाग बगीचे लगाते हो, बाग बगीचे में जो पेड़ वगैरह लगाते हो, उन सब के पालन को हम बोलते हैं हॉर्टिकल्चर। चलिए, हरित क्रांति शब्द किसके द्वारा गढ़ा गया था? M S Swaminathan, Charles Elton, William God या फिर ई ओडम, यूजीन ओडम। तो हरित क्रांति शब्द किसके? मुर्गी पालन को, वेरी गुड, एनिमल हस्बेंड्री में आता है बेटा, उसको पोल्ट्री फार्मिंग बोलते हैं, मुर्गी पालन, ठीक है। तो आपका हरित क्रांति शब्द, जो आप ये शब्द पढ़ रहे हो ग्रीन रिवॉल्यूशन, ठीक है, ये आपका किसके द्वारा दिया गया था? Very good very good very good very good very good, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। तो हरित क्रांति शब्द आपका दिया गया था विलियम गॉड द्वारा, ठीक है। हरित क्रांति के जो जनक थे, जो जनक थे वो थे आपके नॉर्मन बोरलैग।
ठीक है, और भारत में इसके जनक, भारत में जनक, ठीक है, जो थे वो थे स्वामीनाथन। ठीक है, तो याद रखना शब्द इन्होंने नहीं दिया था, ये क्या थे? जनक थे। अबे जनक थे, जनक, ए लगाने वाले दुष्टो, पढ़ लो ध्यान से क्या बोल रहे हैं। ठीक है, कि जो शब्द है हरित क्रांति, ये शब्द विलियम गॉड द्वारा दिया गया। ठीक है, बट जो इसके जनक थे पूरे वर्ल्ड लेवल पे वो नॉर्मन बोरलैग है, और बेसिकली भारत के लेवल पे इसके जो जनक है वो एम एस स्वामीनाथन है। ठीक है, तो answer to this question will be A, oh sorry C, William God. ठीक है, बट सी क्यों? क्योंकि शब्द दिया था, शब्द हरित क्रांति के जनक नहीं है, शब्द। ठीक है, जैसे कि तुम्हें है ना, तुम्हारा नाम दिया किसी ने, ठीक है, तो वो तुम्हारे पापा थोड़ी हो जाएँगे नाम देने वाला, पंडित ने दिया था नाम, तो ऐसे ये पंडित है कौन? यह पंडितवा, यह पंडित नाम दिया था इस पंडित ने। बाप जो है पूरे विश्व में बाप नॉर्मन बोरलैग है, भारत में इनके बाप कौन है? स्वामीनाथन है। अब समझ में आया? चलो नेक्स्ट थिंग इज, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन ये पूछ रहा है निम्नलिखित में से कौन सा सक्रिय ज्वालामुखी नहीं है। ठीक है, तो आजकल आपके बेसिकली, ठीक है, ज्वालामुखी से भी एक आध क्वेश्चन आता है, आपको ये बताना है कि इनमें से कौन सा सक्रिय ज्वालामुखी नहीं है। सोनेरा 64 राइस, वेरी गुड। तो इनमें से कौन सा सक्रिय ज्वालामुखी नहीं है बताइए। डी, अबे वो पागल हो गए, कोटोपैक्सी सक्रिय नहीं है, छिहत्तर साल बाद जागा था। ठीक है, चलिए, तो इनमें से कौन सा सक्रिय ज्वालामुखी नहीं है? कोटोपैक्सी है, ठीक है, एटना है, किलिमंजारो है, स्ट्रॉम्बोली जो सिसिली में उपस्थित है, ये आपका सक्रिय ज्वालामुखी नहीं है। ठीक है, तो answer to this question will be A. ठीक है, कोटोपैक्सी तुम ये इसलिए लगा रहे हो क्योंकि कोटोपैक्सी आपका एक्टिव डोरमेंट वोल्केनो बोला जाता है। ठीक है, सक्रिय सुप्त ज्वालामुखी, ठीक है। इसको क्या बोला जाता है? कोटोपैक्सी को सक्रिय सुप्त ज्वालामुखी है कि मतलब जब ये फटता है तो फटता है, बट कई टाइम बाद फटता है, तो एक्टिव तो है बट ये सो भी जाता है बहुत जल्दी। तो ये आपका क्या है? सक्रिय सुप्त, सुप्त ज्वालामुखी है। स्ट्रोम्बोली आपका बिल्कुल ही कैसा है, ठीक है, सोया हुआ ज्वालामुखी है, दैट इज डॉर्मेंट वोल्केनो है, ठीक है। तो answer to this question will be A. विश्व में रेशमी वस्त्र का सबसे बड़ा उत्पादक क्षेत्र कौन सा है? चीन, United State of America, Bharat या फिर जापान। तो विश्व में सबसे ज्यादा रेशम का उत्पादन कौन करता है? सर पूरा नहीं दिख रहा, क्या नहीं दिख रहा? देखना भाई, पूरा नहीं दिख रहा। स्ट्रॉम वैली भारत का एक्टिव ज्वालामुखी है बेटा, भारत में तो है ही नहीं, सिसिली में। तुम कहां से भारत में? भारत में तो दो ही है, वो भी वहां पे अंडमान की तरफ पे, ठीक है। तो वेरी गुड। तो largest producer of silk is, सबसे बड़ा जो आपका रेशम का उत्पादक है वो है चीन, ठीक है। अच्छा, भारत की रैंक क्या है? भारत की रेशम उत्पादन में, रेशम उत्पादन में क्या स्थान है? भारत का रेशम उत्पादन में क्या स्थान है? भारत का रेशम उत्पादन में क्या स्थान है? हाँ चीन होगा, very good very good very good. Bharat का क्या स्थान है? ठीक है, वेरी गुड। तो भारत का आपका रेशम उत्पादन में जो स्थान है वो है सेकंड, ठीक है, दूसरे नंबर पे आता है भारत। पहले जापान आया करता था, अब भारत आता है। चलिए, विश्व में प्राकृतिक रबड़ का सबसे बड़ा उत्पादन होता है थाईलैंड में, मलेशिया में, इंडोनेशिया में या संयुक्त राज्य अमेरिका में, ठीक है। तो बताइए कि आपका जो नेचुरल रबड़ है, ठीक है, वो सबसे ज्यादा कौन सा कंट्री बनाता है? The largest producer of natural rubber in the world is Thailand, Malaysia, Indonesia या यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। तो very good very good. Answer to this question will be, विश्व में प्राकृतिक रबड़ का सबसे बड़ा उत्पादन जो है वो है थाईलैंड, ठीक है। Thailand is the largest producer of natural rubber, ठीक है। नंबर वन पे आपका थाईलैंड है, ठीक है। नंबर टू पे आपका इंडोनेशिया है, नंबर थ्री पे आपका वियतनाम है, ठीक है। नंबर फोर पे आपका भारत है और नंबर फाइव पे आपका चीन है।
ठीक है, तो यहाँ पे आपका भारत ने चीनियों को पछाड़ दिया। ठीक है, तो थाईलैंड आपका क्या है, बेसिकली सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है किसका, नेचुरल रबर का। दूसरे नंबर पे इंडोनेशिया, तीसरे नंबर पे वियतनाम, चौथे नंबर पे भारत, पाँचवें नंबर पे चीन। चलिए अगला क्वेश्चन आपका, ठीक है, पृथ्वी की सतह के नीचे द्रवीभूत शेल कहलाता है। The liquefied rock beneath the surface of earth is called basalt, laccolith, lava या मैग्मा। बताओ। तुम्हारे कमेंट यहाँ देख रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि छोटे पढ़ रहे हैं, मैं तुम्हारे कमेंट भी नहीं पढ़ रहा, पढ़ पा रहा। चलो वेरी गुड वेरी गुड। तो हमारी पृथ्वी के नीचे में, ठीक है, जो लिक्विफाइड रॉक बह रही है वो आपकी कहलाई जाती है क्या, मैग्मा। ठीक है, और जब आपका ज्वालामुखी फटता है तो यही आपका लावा के फॉर्म में बह बह के बाहर निकलता है। आपकी पृथ्वी का जो कोर रहता है, कोर, ठीक है, जिसको हम पृथ्वी का गर्भ बोलते हैं, यहाँ आउटर कोर में बेसिकली आपका मैग्मा आपका क्या है, बेसिकली घूम रहा है, ठीक है, घूम रहा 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 है, और इसी क्योंकि घूमने से आपकी बनती है क्या, मैग्नेटिक फील्ड, चुंबकीय तरीके, तरंगे। और अंदर का जो कोर है ये आपका क्या, एक सॉलिड बॉल है। ठीक है, चलिए, तो answer to this question will be D. Next thing is, संसार का सबसे आर्द्र महाद्वीप है एशिया, यूरोप, उत्तरी अमेरिका या दक्षिणी अमेरिका। पता नहीं क्यों जब से बारात करके आए हैं पढ़ने में मन ही नहीं लग रहा। ए, ए रहा नहीं जाता। बारात में क्या देख लिया तूने, हैं, क्या देख लिया बारात में? वो वाला डांस तो नहीं देख लिया जो आजकल वो बहुत ट्रेंडिंग पे चल रहा है, वो कौन सा एक गाना आया है वो बड़ा, वो, वो बारात का ही है। तो फोर्टीन्थ का वेरी गुड। तो बेसिकली आपका सबसे आर्द्र महाद्वीप बोला जाता है दक्षिण अमेरिका को, due to the presence of the various numbers of tropical green evergreen forest. ठीक है, उष्णकटिबंधीय वर्षा वन की उपस्थिति के कारण आपका दक्षिण अमेरिका को सबसे आर्द्र बोला जाता है। ठीक है, और सबसे सूखा किसे बोला जाता है? सूखा महाद्वीप, ड्राइएस्ट किसे बोला जाता है? ड्राइएस्ट, ड्राइएस्ट किसको बोला जाता है?
हाँ भानु कौशिक, मेरा दिल ये पुकारे आजा। ठीक है, तो आंसर टू दिस कालबेलिया डांस, कालबेलिया तो नहीं किया था उसने, पगला गए हो। चलो, तो सूखा आपका किसे बोला जाता है? एंटार्क्टिका को, पगला गई हो। ठीक है, सूखा आपका किसे बोला जाता है? ऑस्ट्रेलिया। ठीक है, तो ड्राइएस्ट आपका किसे बोला जाता है? ऑस्ट्रेलिया को। चलो नेक्स्ट थिंग इज, अगला क्वेश्चन, उष्णकटिबंधीय मरुभूमियों में मिलने वाले बबूल, नागफनी जिसको कैक्टस भी बोलते हो, आदि वनस्पतियों को क्या कहा जाता है? हाइग्रोफाइट्स, जीरोफाइट्स, ब्रायोफाइट या लिथोफाइट। ठीक है, तो जो आपकी बेसिकली मरुभूमियों में, डेजर्ट में जो प्लांट मिलते हैं, जो पौधे मिलते हैं, इनको क्या कहा जाता है? सर जी सेविंग नहीं करते आप? नहीं सर, पेडागोजी भी करवा दो। राघव शुक्ला, पेडागोजी आपकी आंचल मैम कराती है। ठीक है, मैं बेसिक पेडागोजी बता सकता हूं, जो बिले की थ्योरी, छिले की थ्योरी, छोले भटूरे की थ्योरी, जो अलग अलग लोग हैं ना, वो थॉर्नडार्निक, ठीक है, प्याजे, प्याज बेचते होंगे तभी नाम रख दिए प्याजे, ठीक है, इन सब की थ्योरी कौन क्या बोल रहा है अपन को नहीं आती भाई, सीधी सी बात। पहला मास्टर हूं जो यूट्यूब पर अपनी खुद की बुराई करता है, नहीं आता। ठीक है, हाँ, अगर तुम्हें साइंस से रिलेटेड फैक्ट पूछना हो, जीके से रिलेटेड फैक्ट पूछना हो, बेशक पूछ लो। चलो, तो वेरी गुड। तो ऐसे प्लांट को हम बोलते हैं क्या? जेरोफाइट्स। ठीक है, और इनको हम बोलते हैं मरुस्थलीय पौधे। ठीक है, बाकी बेसिक पेडागोजी तो मैं करा दूंगा जो ईवीएस में पूछी गई है। ठीक है, कल आपकी क्लास भी है। ठीक है, जो प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन पूछे थे उसमें आपकी पेडागोजी के भी मिलेंगे, कंटेंट के भी मिलेंगे। चलो, निम्नलिखित में से किस राज्य को अत्यधिक कुपोषण के कारण भारत का इथोपिया कहा गया? बिहार, मध्य प्रदेश, झारखंड, उड़ीसा। कब पढ़ाती है पेडागोजी सर? बेटा पेडागोजी मैडम पढ़ाती है तुम्हारी उम, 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 आठ बजे से। ठीक है, तो सीडीपी पेडागोजी सब बताती है। चलिए वेरी गुड। तो answer to this question will be, ठीक है, भारत का इथोपिया बेसिकली, ठीक है, कुपोषण के कारण एक डिस्ट्रिक्ट को बोला गया, एक जिले को बोला गया, ये जिला है श्योपुर जिला। ठीक है, और ये श्योपुर जिला आपके कहाँ है? भारत के दिल में। और भारत का दिल है कहाँ?
मध्य प्रदेश में, ठीक है, the heart of India that is Madhya Pradesh, ठीक है। एमपी अजब है, सबसे गजब है। नेक्स्ट थिंग इज, सर्वप्रथम इंडिया शब्द का प्रयोग भारत के किस भाषा में किया गया था? देखिए इंडिया शब्द का प्रयोग बेसिकली इंडस शब्द से आया, जो कि संस्कृत के सिंधु शब्द से आया, ठीक है। इसका सबसे पहला प्रयोग किसने किया था? मैथ का क्वेश्चन है, बताओ, पूछ लू, पूछ ले भाई। अबे मेरे से सर जी ईवीएस की पेडागोजी करवा दीजिए प्लीज, सोनी सिंह भदौरिया, ठीक है। I try pedagogy which is of basic level, ठीक है, जो आपका बेसिक मतलब दिमाग से सॉल्व करवाई जाए वो मैं करवा सकता हूँ। थ्योरी वाली पेडागोजी भाई मैं कह रहा हूं ना, मैं एकमात्र ऐसा टीचर हूं पूरे यूट्यूब पे, ठीक है, बाकी सब पढ़ के पढ़ा देते, मैं वो नहीं करता, पढ़ के नहीं पढ़ाता जानबूझ के। रीजन इज, जिसमें अपना सिक्का नहीं है उसमें फटे में टांग मत अड़ाओ, ठीक है। पता चला कहीं गिर गए तो तुम मजे ले रहे, ए सर ए आता नहीं है, ए ऐसे ही मुंह उठा के आ गए। बेसिक पेडागोजी बता दूंगा। वेरी गुड। तो answer to this question will be, सबसे पहले ये ग्रीक ने यूज किया था, ठीक है, इसको हिंडोस और इंडोस बोला गया था। बाद में अरबी ने इसको बेसिकली बोला हिंदू, ठीक है, जो सिंधु नदी था उसको हिंदू बोला गया, और बेसिकली जो इस सिंधु नदी के पार के लोग रहते थे उसे हिंदुस्तान बोला गया। तो answer to this question will be, इस प्रश्न का उत्तर है बी। नेक्स्ट थिंग इज, ठीक है, भारत का क्षेत्रफल विश्व के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना हिस्सा है? 2.2 प्रतिशत, 2.4 प्रतिशत, 2.8 प्रतिशत, 3.2 प्रतिशत। 16 का क्या था? 16 कौन सा है भाई? छह, सोलह। मध्य प्रदेश, श्योपुर जिला। ये, ये ऑफलाइन मिलना इसी इवेंट के बाद में। ये, ये चैटिंग करेंगे, चैटिंग। चलो, तो हमारा जो बेसिकली इंडिया का जो क्षेत्रफल है बेसिकली वो आपका 2.4% है ओवरऑल वर्ल्ड का। तो answer to this question will be B. Next thing is, Bharat में कितने राज्य समुद्री तट रेखा में है? 7, 8, 9, 10। तो कितने राज्य समुद्री तट रेखा में? अबे 2.8 नहीं है, 2.4 है। 2.4 कब से तुमने 4% अपनी तरफ से जोड़ के बढ़ा रहे हो क्या? 0.4%। सर जी ट्रेन वाले क्वेश्चन, आंचल रानी कल वाली क्लास में देखना, कल अपन पीवाईक्यू डिस्कस करने जा रहे हैं 2021 में जितने भी ऑनलाइन में हुए उसी में तुम्हें ट्रेन का कंसेप्ट समझ में आ जाएगा, मैप समझ में आ जाएगा, सब समझ में आ जाएगा। कल रात 8 बजे से क्लास होगी, ठीक है, तो उसमें सारे पीवाईक्यू करेंगे।
ठीक है, तो वेरी गुड। तो हमारे भारत की कितने राज्य समुद्री तटीय रेखा से जुड़े हुए हैं? नौ राज्य, जिसमें सबसे बड़ी तटीय रेखा, सबसे बड़ी तटीय रेखा कौन से राज्य से है? गुजरात से है। और सबसे छोटी तटीय रेखा आपके कौन से से है? गोवा से है। तो दोनों में गागा गु है, ठीक है। तो answer to this question will be C. Next question is, ठीक है, निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से किससे होकर कर्क रेखा नहीं गुजरती है? बहुत इजी है, ठीक है, ट्रिक याद कर लो, ग्राम मित्र जेसीबी, ग्राम मित्र जेसीबी, ठीक है, तो इनसे होकर गुजर रही है ये आठ राज्य, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, मिजोरम, त्रिपुरा, झारखंड, छत्तीसगढ़, बंगाल। तो जिससे होके नहीं गुजर रही वो बता दो, ठीक है। तो very good, answer to this question will be Uttar Pradesh से ये नहीं गुजर रही। आप लोगों की भी एक खुद की ट्रिक है, मित्र पे गमछा झाड़, ठीक है, मित्र पे गमछा झाड़। तो answer to this question will be A. Next thing is, ठीक है, आदम का पुल, ठीक है, जिसको एडम ब्रिज भी बोला जाता है, ठीक है, जिसे आप हिंदी में राम सेतु भी बोलते हो, ठीक है, वो किन दो देशों के मध्य स्थित है? भारत पाकिस्तान, भारत बांग्लादेश, भारत श्रीलंका, भारत एवं म्यांमार। एडम का पुल किन दो देशों के बीच में है? तो very good, it is in between Bharat एवं श्रीलंका के बीच में, ठीक है, यहीं को पार करके लाए थे सीता मैया को, ऐसा अपन बताते हैं। भारत और पाकिस्तान के बीच अंतरराष्ट्रीय सीमा किसके द्वारा सीमांकित की गई है? मैकमोहन, ठीक है, हाँ हाँ, ठीक है, डूरंड या अल हबीबी, ठीक है, मैजिनॉट, ठीक है, इसकी तो मैं भाषा ही नहीं जानता तो मैं क्या बताऊं, रेड क्लिफ लाइन। तो ट्वेंटी फर्स्ट का आंसर क्या हो जाएगा? Very good, Radcliffe line, ठीक है, मैकमोहन इंडिया चाइना के बीच में, डूरंड, ठीक है, अफगानिस्तान पाकिस्तान के बीच में, मैजिनॉट फ्रेंच और जर्मनी के बीच में। तो बचा आपका कौन सा? C, C will be the right answer. निम्नलिखित में से किस देश के साथ भारत की अंतरराष्ट्रीय थल सीमा नहीं लगती है? पाकिस्तान, नेपाल, श्रीलंका, बांग्लादेश। ठीक है, किस देश के साथ हमारी सीमा नहीं लगती है? किस देश के साथ हमारी सीमा नहीं लगती है?
बेगम जान मूवी में भी दिखाई है ये लाइन, हम नहीं जानते कौन सी। वेरी गुड। तो हमारी थल सीमा नहीं लगती किसके साथ? श्रीलंका के साथ, ठीक है। सबसे बड़ा बॉर्डर जो हमारा लगता है वो किसके साथ लगता है? बांग्लादेश के साथ लगता है, ठीक है। नेक्स्ट थिंग इज, ठीक है, दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान जो कि जम्मू और कश्मीर में है, मुख्य रूप से पाया जाता है, क्या पाया जाता है? बाघ, कोबरा, तेंदुआ, हाथी। मुख्य रूप से तो इसमें जो पाया जाता है वो पाया जाता है कश्मीरी हंगुल, कश्मीरी हंगुल, या फिर आप इसे इंग्लिश में कश्मीरी स्टैग भी बोलते हो। मुख्य रूप से तो ये मिलता है, जो कि ऑप्शन में नहीं है। तो फिर और किस चीज के लिए फेमस है? ठीक है, तो वेरी गुड, ठीक है, तो ये फेमस है आपके स्नो लेपर्ड के लिए, ठीक है, बर्फानी तेंदुए के लिए, ठीक है। तो स्नो लेपर्ड के लिए टोटल हमारे, अ, भारत में, ठीक है, snow leopard project snow leopard 2007 में चालू हुआ था। भारत में 10 ऐसे नेशनल पार्क है जिनमें ये प्रोजेक्ट अच्छी तरीके से चल रहा है, ठीक है, जिसमें सबसे बड़ा जो है वो है आपका Hemis. Clear. Next thing is, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत नहीं आता है? ठीक है, कान्हा किसली, ठीक है, रणथंबोर, जिम कॉर्बेट या कीबुल लामजो। तो कौन सा आपका, ठीक है, कौन सा आपका नहीं आता किसके अंतर्गत? राष्ट्रीय उद्यान के अंदर। आज मैथ्स की क्लास होगी नहीं बेटा, मैथ्स वाले सर अब सुबह ही पढ़ाते हैं, उनको सुबह से लेकर रात हो जाती है बेटा, यहीं बैठे रह गया ऑफिस में, घर नहीं जाए आदमी, घर बार छोड़ दे अपना, बीवी तलाक दे के भग जाएगी, फिर कौन करेगा शादी? बचा है। अगर ऐसे मास्टर पूरे दिन यहीं रहेगा तो कौन करेगा शादी? चलो तो very good, answer to this question will be, ठीक है, इस प्रश्न का उत्तर है, ठीक है, देखो आपका कान्हा किसली फेमस नेशनल पार्क है, एमपी का सबसे बड़ा नेशनल पार्क है। जिम कॉर्बेट पहला नेशनल पार्क है, 1936 में बना। कीबुल लामजो एकमात्र तैरता हुआ नेशनल पार्क है, बट रणथंबोर आपकी क्या है? सेंचुरी है। रणथंबोर आपका क्या अभयारण्य है, ठीक है। अरे ओ दुष्टो, कुछ भी कुछ भी बेटा, एकमात्र तैरता हुआ नेशनल पार्क है कीबुल लामजो।
ठीक है, तो रणथंभौर आपका क्या है? अभयारण्य। नेक्स्ट थिंग इज, लक्षद्वीप समूह के द्वीपों की उत्पत्ति निम्नलिखित में से किस प्रकार से हुई है? ज्वालामुखी से उत्पत्ति है, ठीक है, मृदा निक्षेपण से उत्पत्ति है, प्रवाल से उत्पत्ति है, या इनमें से कोई भी नहीं। टाइगर के लिए पूछा है सर? हाँ तो टाइगर के लिए, एक minute, ओ सॉरी सॉरी सॉरी, कौन सा राष्ट्रीय उद्यान टाइगर के अंतर्गत नहीं आता? Sorry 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 sorry, question मैंने फिर गलत पढ़ लिया। तो तो फिर आपका कीबुल लामजो आएगा, क्योंकि ये किसके लिए फेमस है? ठीक है, ये फेमस है आपका सांगोई हिरन, सांगोई डियर, जिसको आप डांसिंग डियर भी बोलते हो, नृत्य हिरन भी बोलते हो। ठीक है, फिर तुम बोलोगे सर अभी तो आप बताए थे रणथंभौर आपका क्या है, सेंचुरी है, तो रणथंभौर का नाम पहले सेंचुरी था, अब इस, आप इसे एक और नाम से जानते हो, राजीव गांधी नेशनल पार्क। ठीक है, तो टाइगर कान्हा किसली में भी है, टाइगर रणथंभौर में भी है, सेंचुरी में भी है, और अब तो इसका एरिया बढ़ा के इसको नेशनल पार्क कर दिया, राजीव गांधी नेशनल पार्क बुलाया जाता है, जिम कॉर्बेट में भी है। डी कीबुल लामजो आपका सांगुई हिरन के लिए या नृत्य हिरन के लिए फेमस है। ठीक है, मेरे को लगा कौन सा नेशनल पार्क नहीं है तो, तो रणथंभौर लगा। लक्षद्वीप समूह द्वीपों की उत्पत्ति निम्नलिखित में से किस प्रकार से हुई है? चलिए, तो ये किससे उत्पत्ति हुई है? कोरल रीफ से। और दुनिया की सबसे बड़ी कोरल रीफ, ये CTET ने पूछा था कि दुनिया की सबसे बड़ी कोरल रीफ कौन सी, मतलब किधर पड़ती है? दुनिया की सबसे बड़ी कोरल रीफ किधर पड़ती है? स्ट्रॉम वैली एक्टिव है? नहीं, मुझे तो गलत लग रहा है। पच्चीसवां क्वेश्चन बेटा सही है, सही है। कौन सा राष्ट्रीय टाइगर के अंतर्गत नहीं आता? कीबुल लामजो नहीं आता ना, वहाँ टाइगर्स नहीं है। तो CTET ने क्वेश्चन पूछा था कि दुनिया की सबसे बड़ी कोरल रीफ प्रवाल भित्ति कौन से राज्य ओ कंट्री में है? वेरी गुड, तो answer to this question will be Australia, Australia. ठीक है, तो ग्रेट बैरियर रीफ नाम है उसका, महान बैरियर रीफ। जल मुख्यतः से अवशोषित होता है पेट में, ईसोफेगस में, छोटी आंत में या कोलोन में। ठीक है, तो आपका एक चैप्टर है एनसीईआरटी में फ्रॉम टेस्टिंग टू डाइजेशन। ठीक है, तो वहाँ पर डाइजेशन के पाचन के बारे में थोड़ा सा बताया गया है और यह बताया गया है कि जल आपका मुख्यतः से अवशोषित होता है पेट में, ईसोफेगस, ग्रास नली में या ग्रसिका में, ठीक है, छोटी आंत में या क्षुद्रांत्र में या कोलन, जिसको आप वृहदांत्र भी बोलते हो, वृहदांत्र। बताओ।
कल मैराथन आठ बजे से, आठ से साढ़े दस। चलिए very good, answer to this question will be जल का मुख्यतः से अवशोषण कहां होता है? कोलन में, बृहदांत्र में, जो कि बड़ी आंत का भाग है, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा इसका क्या? डी। नेक्स्ट थिंग इज, निम्नलिखित में से कहां शोम्पेन जनजातियां पाई जाती है, जिन्होंने बेसिकली 2004 दिसंबर में आई सुनामी को डिकोड किया था कि देख के कि ये देख रहे थे कि आपके जानवर ऊंचाई की तरफ भाग रहे, तो इन्होंने अपनी भाषा में बात किया, निमडा मिस्टर होस्टड़े मिस्टेकडे, ऐसी भाषा में बात किया। तो दूसरे ने बोला ये चेक ठीक है, तो ये फॉलो करते गए। जब उनके पास ऊपर चले गए तो बाद में पता चला इन्हें कि भैया वहां से सुनामी आ रही है। अरे कल नहीं होगी आंचल मैम की, कल सुबह होगी। चलिए, तो very good, answer to this question will be Nicobar द्वीप समूह। Next thing is second last question, national wood fossil park, ठीक है, वुड फॉसिल पार्क आपका कहां स्थित है? चूरू में, बाड़मेर में, जयपुर में, या फिर आपका जैसलमेर में? तो नेशनल वुड फॉसिल पार्क कहां स्थित है? सर महेंद्र सर 12 बजे करते हैं ईवीएस की पेडागोजी। हाँ कराते हैं, महेंद्र सर भी कराते हैं ईवीएस की पेडागोजी, रोज सुबह 12 बजे, मतलब रोज मंडे से लेके सैटरडे तक। तो very good, answer to this question will be, ठीक है, ये आपका लोकेटेड है कहां? जैसलमेर में, ठीक है। और आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन, ठीक है, होमवर्क जो कि आपको कमेंट बॉक्स सेक्शन में कमेंट करके बताना है कि एक सींग वाला गेंडा, आपको एक चीज तो पता है कि ये कहां मिलेगा, काजीरंगा में मिलेगा, ठीक है। एक सींग वाला गेंडा, ठीक है, आपके कौन-कौन से राज्य में पाया जाता है? अरुणाचल प्रदेश, त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल, असम, अरुणाचल प्रदेश, असम या पश्चिम बंगाल एवं त्रिपुरा। <laughs> क्या गणित लगा रहे हो सर? ठीक है, तो ये आपको बेसिकली कल आपकी भी मैराथन है। हाँ, कल अपन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन डिस्कस करेंगे और अभी जाके जितने भी लोग CTET की तैयारी कर रहे हैं और चाहते हैं कि भाई 130 प्लस मार्क्स आए, तो Exampur Teaching School सर्च करें, ठीक है, कैसे करें, यहाँ पे डाले Exampur Teaching School, सर्च करें ऐसे, तो सर्चिंग आएगी, ऐसे दिखेगा, ठीक है। फिर यहाँ खोले, इसको दबाए बटन को, फिर ऐसे नीचे करे, यहाँ एक आदमी की फोटो दिख रही है, जानते हो कौन है ये? मुंडा फोड़ने वाले सर है ये, ठीक है। इस पे लिखा है संजीवनी, ठीक है। यहाँ जाके कर दो क्या, अबे वो मैंने क्या बोला था, मेरे को सौ से ऊपर चाहिए, ठीक है। <laughs> पहले कितने थे, चवालीस थे, अभी पिचहत्तर है। जाके लाइक करो सबके सब, ठीक है। तो जो भी लोग CTET की तैयारी कर रहे हैं बेसिकली, ठीक है, और चाहते हैं वन थर्टी प्लस मार्क्स आए उनके, उनके लिए बेसिकली यूट्यूब पे चलने वाला प्रोग्राम है पूरा, ठीक है। तो अभी जाके इस वाले इवेंट को, ठीक है, नोटिफाई कर लीजिए, आपको एक तारीख को शाम सात बजे इसकी सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, ठीक है। चलो तो मिलते हैं कल, ठीक है, आठ बजे। Till then have a nice day, bye bye, good night, take care, thank you. कल हम डिस्कस करेंगे 2021 में पूछे गए पेपर में पीवाईक्यूज।